तो जनसंख्या के बारे में अगर बात करें, अभी हाल ही में पार्लियामेंट में एक प्राइवेट मेंबर बिल रखा गया जिसमें टू चाइल्ड पॉलिसी नॉर्म के बारे में बात की गई। आपको क्या लगता है ये भारत की जनसंख्या को अगर मद्देनज़र रखें तो ये अच्छा कदम है कि सरकार को ये जो निर्णय है ये खुद लोगों के ऊपर छोड़ देना चाहिए?
मैम, मेरा मानना है कि जनसंख्या की दृष्टि से जो कि भारत की जनसंख्या अभी काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है, उसके अनुसार यह बिल काफ़ी अच्छा कदम है। हालांकि इसकी प्रभाविता समाज के अंदर जो इसकी स्वीकृति होगी उसके ऊपर निर्भर करेगी, तो कहीं ना कहीं दोनों स्तर पर कार्य करने की ज़रूरत है।
आपको नहीं लगता अगर भारत में हम टू चाइल्ड पॉलिसी नॉर्म बना दें तो जैसे कि अभी चाइना जो है वो जूझ रहा है इस समस्या से वन चाइल्ड पॉलिसी के बाद, कि वो कह रहे हैं कि उनके यहाँ कार्य करने वाले युवा अब उतने नहीं रहे हैं, तो भारत भी ऐसी स्थिति पे पहुंच सकता है और ऐसा कुछ हमें अभी नहीं करना चाहिए जब भारत एक डेमोग्राफी डिविडेंड पे खड़ा है।
मैम, मेरा मानना है कि जनसंख्या नीति लाई जानी चाहिए जिसमें टू चाइल्ड पॉलिसी एक अच्छा कदम माना जा सकता है। हालांकि इसके नुकसान भी हैं, जैसा कि आपने बताया कि चाइना में यह समस्या देखी जा रही है, तो भारत में भी यह समस्या आ सकती है। तो इससे निपटने के लिए जनसंख्या नीति में कुछ और सुधार लाए जा सकते हैं, जैसे कि थ्री चाइल्ड पॉलिसी से शुरुआत की जाए, फिर एक दशक या दो दशक के बाद टू चाइल्ड पॉलिसी की तरफ बढ़ा जाए।
मतलब आप ये मानते हैं कि सरकार का इसमें कुछ ना कुछ जो है नॉर्म होना चाहिए, सरकार को कुछ करना ही चाहिए, चाहे थ्री चाइल्ड हो चाहे टू चाइल्ड हो। ये हम जो निर्णय है ये हम लोगों पे नहीं छोड़ सकते जो 18 वर्ष से ऊपर की उम्र के, जबकि वही लोगों को हम इतना समझदार मानते हैं कि वो सरकार चुन सकते हैं, पर अपना घर कितना बड़ा हो, परिवार कितना बड़ा हो, ये निर्णय लेने में वो सक्षम नहीं है।
मैम, मेरा मानना है कि सरकारी हस्तक्षेप ज़रूरी है। हालांकि समाज में इस संदर्भ में जागरूकता का प्रसार हो रहा है, जैसा कि हमारी जो कुल प्रजनन दर है वो अभी 2.3 है, जो कि प्रतिस्थापन दर 2.1 के काफ़ी करीब है। तो इस संदर्भ में एक सकारात्मक परिदृश्य तो उत्पन्न हो रहा है, लेकिन इस संदर्भ में जो पिछड़े राज्य हैं जैसे कि उत्तर प्रदेश है, बिहार है, जहाँ की अभी कुल प्रजनन दर 2.9 या 3.1 के आसपास है, वहाँ सुधार तीव्रता से लाने के लिए सरकारी हस्तक्षेप अति आवश्यक हो जाता है।
ठीक है, यानी ये स्टेट गवर्नमेंट का डिसीजन होना चाहिए, नेशनल या सेंट्रल गवर्नमेंट का नहीं।
जैसा कि जो जनसंख्या पॉलिसी है तो उसमें हम राज्यों को ये छूट दे सकते हैं।
ठीक।